तीसरी कार ले दे के मुझे मिली, मेरे को बॉम्बे से ही निकलते साढ़े आठ बज गया था। एंड मैं पर्सनली जानता हूँ कि अलीबाग का रास्ता कितना ज़्यादा खतरनाक है। खतरनाक that means पूरा वैली का रास्ता पड़ता है बीच में, पूरा अंधेरा, वहाँ पर लाइट से आपको नहीं दिखेंगे, एटी परसेंट रास्ता बिना लाइट के ही रहता है। वहाँ पर के लिए मैं निकला, बट मैं बोला कि चलो यार नहीं आज तो करेंगे, जो भी होगा जो होगा देखा जाएगा, लाइक that. मैं निकला बॉम्बे से निकलते मेरे को साढ़े आठ पौने नौ बज गए थे। मैं गया गया जा रहा हूँ जा रहा हूँ, मेरे को पता नहीं उस समय अजीब सा फील आ रहा था, एक डर महसूस हो रहा था। मैं क्यों मतलब आप लोग को ऐसा बोलूँ, मतलब इंटरनल फियर कह लीजिए या जो भी एक फियर था।
हुँ, हुँ।
तो बहुत सारे फैक्टर डिपेंड करते हैं कि आप अकेले उतना दूर जा रहे हैं रात के समय ऐसे करके। तो मैंने फिर मतलब कोई नहीं यार आज तो जाऊंगा और करके रहूँगा यार। वहाँ पर मैं बीच बीच में जा रहा है, अटल सेतु पड़ता है जो नया बना है, श्री नरेंद्र मोदी जी ने कुछ दिन पहले उसका इनॉग्रेशन किया।
हुँ, हुँ, हुँ।
जाते टाइम मैं वहाँ से गया, अटल सेतु तक सब चीज़ ठीक था। एट the time वहाँ ख़त्म हुआ, वहाँ फिर ना वैली का रास्ता बड़ा अजीब सा है, पूरा अंधेरा सारा चीज़ करके। यार मुझे ऐसा फील हो रहा है कि शायद आप लोग को सुनने में थोड़ा सा मूवी टाइप वाला लगे, क्योंकि ये चीज़, ये एक्सपीरियंस मेरे साथ फर्स्ट टाइम हुआ था।
जी।
यार जो मिरर रहता है ना, रेयर मिरर, वहाँ उसको बार बार मेरा नज़र उस पर जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि पीछे कोई बैठा है, फीमेल बैठी हुई है, वाइट बाल दिख रहे हैं उसके।
हाँ जी। बाप
दो तीन बार ऐसे हुआ, बट मैंने इग्नोर किया कि चलो हेलुसिनेट हो रहा होगा या कुछ इस टाइप का है, क्योंकि उस ऑरा से मैं निकल के आया, एक नेगेटिव ऑरा से, तो इस टाइप का हो रहा होगा।
हुँ, हुँ।
दो तीन बार की बात है मैंने किया, बट जब चीज़ें बार बार होने लगती है ना, प्रॉब्लम होता है। हुआ ये कि सबसे पहले तो नेट नेट चलना बंद हो गया, मैप दिखना वो मतलब मैप आगे वो ही नहीं हो रहा है, मोबाइल का नेट खत्म। मैं बोला यार नेट कैसे अचानक बंद हो गया, देखा नेटवर्क ही गायब है। मैं बोला ठीक है। अब नेटवर्क देखते देखते मेरी मेमोरी ये कह लीजिए कि एक फोटोग्राफिक मेमोरी है, मतलब एक चीज़ देखता हूँ तो मैं साथ में और चीज़ें मैं देख लेता हूँ। चार्ज फ़ोन में मेरे 86% था। मैं बोला कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा आगे जाएंगे नेटवर्क आ जाएगा। ऑटोमेटिक थोड़े देर बाद मेरे गाड़ी की हेडलाइट खत्म हो गई, डीआरएल बस जल रही है। मतलब मैं उतने बड़े आ, मतलब वैली टाइप के जगह में सिर्फ डीआरएल के भरोसे जा रहा हूँ, थोड़ा सा दिख रहा है, वीडियो है मेरे पास लिटरली उसका।
ओह! बाप रे बाप रे!
मैं ले दे के चला रहा हूँ चला रहा हूँ, धीरे धीरे मैं बोला कि कोई दिक्कत नहीं, स्लो ही स्लो चलाएंगे। यार सेम चीज़ फिर हो रहा है कि वही चीज़ मेरे को ऐसा लग रहा है कि पीछे से मतलब फील हो जाता है ना, अब आपके पीछे कोई बैठा रहेगा, एक इंटेंट आ जाती है कि कोई तो है।
हुँ। हुँ, हुँ।
यार मैंने गाड़ी पे बैठा हुआ ले दे के वहाँ पर ना एक शॉप आई, शॉप में मैं बोला कि यार यहाँ रुकता हूँ, बट एक ही शॉप दिख रही है ना वहाँ पर, कुछ वो फास्ट फूड वगैरह की कुछ थी, वहाँ चार पांच लोगों की भीड़ लगी हुई थी। बोला ठीक है यार यहाँ पर रुकते थोड़ा पानी वगैरह पियेंगे, थोड़ा फ्रेशन अप होते हैं। मैं रुका वहाँ पर, मैं रुक के बाहर निकला और फिर then वहाँ नॉर्मली शॉप वाले से नॉर्मली बात कर रहा हूँ पानी पीते पीते। मैं बोला यार एक चाय भी बना दो ऐसे ऐसे करके। तो बोला सर चाय कितना बनाना है, दो कप बनाना है, एक कप बनाना है। बोला यार अकेले ही हूँ, एक ही कप बनाओगे? बोला सर आपके कार में तो एक जन बैठी हुई है पीछे, काहे के लिए मैडम जी को छुपा रहे हो?
अरे बाप!
लिटरली अब आप ये समझिए कि वहाँ से अलीबाग और डेढ़ दो घंटा दूर था। अब मेरे को ये समझ नहीं आ रहा है यार मैं यहाँ इसी शॉप में रुकूं <laughs> कि मैं सेम, मैं बोला यहाँ ही रुक जाऊं कि मैं आगे जाऊं या पीछे जाऊं, करूँ तो करूँ क्या।
गाड़ी भी लूँ या गाड़ी से भाग जाऊँ? <chuckles> हाँ।
सेम ये चीज़ हुआ और यार मतलब मेरे सच में बता रहा हूँ मैं, वो वाला स- उनका सेंटेंस उनके अभी रोंगटे खड़े हो रहे हैं मेरे।
तो कुछ टाइम तो मैं ब्लैंक, मैं बोला कि यार मैं उनसे पूछा कि भैया आप कब तक शॉप खोल के रखते हैं?
My God!
बोले साढ़े दस पौने ग्यारह। मैं बोला यार ये तो हो चुका है, बंद करने का टाइम भी इनका आ गया है। बोला वो बोल भी रहे कि आज थोड़ा लेट हो गया है, बाकी बंद कर देते, भीड़ भाड़ अब ख़त्म ही है। तो यार मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं बोला कि आपको कोई फीमेल दिख रही है क्या अभी? मतलब मस्ती मजाक में पूछ रहा हूँ यार, मैं किसी को क्यों ऐसे फील होने दूँ। और देखिए टेक्निकली अलग एरिया, अकेला हूँ मैं, हो सकता है कुछ उन्हीं लोग गलत फ़ायदा उठा ले।
सही बात है।
मैं बोला कोई फीमेल दिख रही है क्या? उनके स्टाफ से पूछा, बोला नहीं भैया कोई तो ऐसा नहीं है। तो फिर मैं इग्नोर किया, मैं बोला छोड़ो कुछ तो होगा ऐसे करके। मैं अपना चाय पिया, चाय पीते पीते मेरे मन ही मन चल रहा है यार करो क्या, अब ऑप्शन कुछ था नहीं मेरे पास, वहाँ रुक नहीं सकते थे, पूरा अंधेरा हो जाएगा, वो भी शॉप बंद करके चले जाएगा।
ठीक बात।
टेक्निकली मेरे को आगे या तो पीछे जाना ही था। मैंने सोचा कि यार जाते हैं, जब आधा से ज़्यादा रास्ता आ गए हैं तो आगे ही जाया जाता है,
हम्म।
हुँ।
आगे ही जाना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैंने नैवेद्यम से अपने शिव जी को याद किया, उन्हें समर्पित किया अपने मंत्रोच्चारण के थ्रू। बजरंग बली का मंत्र मैंने पूरा पढ़ा अच्छे से। बोला कि बजरंग बली अब आप संभाल लीजिएगा। आप मानोगे नहीं, लिटरली मैंने वहाँ पर रुक के तीन या चार बार कंटिन्यूएशन में हनुमान चालीसा पढ़ा with full intent, full intent. मैं गाड़ी में एट द टाइम बैठा यार, स्टार्ट करने के बाद जब हेडलाइट जला, हेडलाइट चालू हो गई, डीआरएल के साथ डबल स्विच वाला रहता है, दोनों ऐसे करना पड़ता है, हेडलाइट चालू हो गई।
चलो, अच्छा हुआ।
मैं बोला कुछ अच्छा हो रहा है, मैं बोला कि ठीक है।
साँस में साँस आई।
और मैं सच्ची बता रहा हूँ, मैं हाथ में RUDRAKSH लेके कि यार अब जो होगा देखा जाएगा, और कभी डरना नहीं है यार अपन को, क्योंकि मैंने कहा मेरे को ये पता कि भैया ये ज़्यादा से ज़्यादा कुछ भी होगा ये बस मेंटली परेशान करेगी, कभी फिजिकली तो कुछ कर ही नहीं सकती है मेरे को। बट फिर भी रास्ता रोड का सफ़र था तो थोड़ा कोई हेलुसिनेट होकर एक्सीडेंट कुछ भी चांसेस हो सकते थे।
कुछ भी हो सकता
बट मैं हिम्मत रख के स्लो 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 आगे बढ़ा। यार मैं ये मैंने आपको जो बताया था ना मैप जब चलना बंद हुआ था, इसके हार्डली पंद्रह से बीस मिनट की ही बात होगी ये चीज़।
हाँ जी।
मैं मोबाइल निकाला जब ना एटी सिक्स परसेंट चार्ज था उस वक्त, मेरा आईफोन स्विच ऑफ हो गया। मैं दो तीन बार ऑन किया, दबा दबा के चालू हुआ और बैटरी लो का वो आया, सिंबल आया, फिर ऑफ हो जा रहा है। मैं बोला ये तो दिक्कत वाला बात हो गया, कार में मैंने चार्जर वार्जर भी नहीं रखा है। मैं बोला छोड़ो आज तो देखिए कभी भी अगर कुछ नेगेटिव हो रहा है उसका अगर आप सामना कर लेंगे तो सामने वाले को आप ऑटोमेटिक दिखा दोगे कि भैया तुम कमज़ोर हो। मैं बोला कि अब लिटरली उस समय ना एक अलग हिम्मत आ गई बजरंगबली का, अपन जो हनुमान चालीसा पढ़े थे उसके बाद मैं बोला कि अब जो होगा देखा जाएगा यार।
हुँ।
सीधा रास्ता था, सीधे सीधे चलते गए। मैं बोला ठीक है गलत ही पहुंचूंगा ना, कहीं किसी टाउन तक तो मैं एक बार पहुंच जाऊं, फिर जो होगा देखेगा, चार्ज करेंगे कुछ करेंगे। आप मानोगे नहीं, मैं पहुंचा पहुंचा पहुंचा, रास्ते में दो तीन बार मेरे को बहुत गलत चीज़ें फील हुई कि एकदम ऐसे कि मेरे को मतलब कोई एकदम कोशिश कर रहा है कि मेरी गाड़ी रुक जाए, कुछ हो जाए। बीच में गाड़ी में कुछ ऐसा लग रहा था ज़मीन के नीचे कुछ टकरा रहा है। मैं दो बार, पहली बार तो मैं ये भी सोचा यार अंधेरे में उतर के कैसे देखें यार कहीं कुछ हो जाए। और गाड़ी वहीं पर रुकी जहाँ पर मेरे पास लिटरली फ़ोटो भी है उसका, जहाँ पर मराठी में लिखा हुआ है कि अपराध, मतलब hindi का उसका कन्वर्जन में अपराध वाला क्षेत्र है, यहाँ पर गाड़ी को आप रोके ना, एक फ्लो में रुक जाए, चले जाएँ।
हुँ, हुँ।
तो मेरे को ये लग रहा है कि यार हो सकता है क्योंकि ये नेगेटिविटी कैसे भी परेशान कर सकती है।
ठीक बात है।
फिर मैंने कार पे बैठा, मैं फिर पूरा एक तंत्र का प्रोसेस किया पाँच छः मिनट का। मैं बोला अब ये कुछ करके बताए। एंड लिटरली आप मानोगे नहीं, मैं अलीबाग अपने क्लाइंट के घर बिना मैप के पहुंचा हूँ।
लास्ट में मेरे ख्याल से जब मैं लोकेशन पहुंचा वहाँ से डेढ़ दो सौ मीटर थोड़े गलत जगह पहुंच गया था, उन्हें मैंने कॉल किया, वो दोबारा मुझे वहीं पर लेने आ गए। देन उनके घर विजिट किया। अब उनके घर में प्रॉब्लम था, मैंने कहा ना कि मेरा इस बार का तीनों विजिट सेम टाइप का था, ये तीनों हॉरर वॉरर वाला सेम इसका था। वहाँ जब मैंने विजिट किया, बहुत अच्छे लोग थे, बहुत अच्छे, नो डाउट, बहुत प्यारे लोग, बहुत कम मिलते हैं इस टाइप के लोग।
हम्म।
वहाँ पर मैंने विजिट किया यार, उनके में मेजर इशू ये था ना, उनके यहाँ कुआँ था और वो लोग शायद उससे उससे बुलाते, क्योंकि मैंने एक बार कहा था जिस भी घर कुआँ रहेगा नाइन्टी परसेंट चांस रहेगा कि वहाँ पर पैरानॉर्मल एक्टिविटी होगी ही होगी, क्योंकि वो हम लैंड ENERGY को डिस्टर्ब कर दे रहे हैं और गलती से वो कुआँ गलत मरमा पॉइंट में अगर खुदा जाता है या फिर डिग हो जाता है तो वहाँ से फिर असुर ENERGY डिस्टर्ब करती है।
ओके।
सेम प्रॉब्लम उन लोगों के साथ होता था। उन लोग ये कहते थे सर हम कोई भी यही लैंड हमें एक समय में इतना फला है सर, इस मतलब इस घर में शिफ्ट होने के बाद हमारे साथ इतनी अच्छी अच्छी चीज़ हुई है, हमने ये कुआं को बंद करवा दिया था बट अगेन हमने रीस्टार्ट करवाया पानी के लिए कि वहाँ पंप लगाकर हम ऑपरेट करेंगे। एट द टाइम जब से कुआं हमने खुदवाया है उसके बाद हम इतना धंधा ट्राई कर रहे हैं, मतलब छः छः सात सात अलग अलग धंधा ट्राई कर लिए, एक भी धंधा चल नहीं पा रहा है। एंड देन फिर प्रॉब्लम ये था कि उनकी वाइफ को फील होता था एंटिटी का कि सर मेरे बेडरूम में कोई तो है जो कि आता है, और whenever me and my husband use to stay together and all, तब वो चीज़ अलग कराने को सोचते हैं हमें।
जी।
तो टेक्निकली ऐसा नहीं कि उनके हस्बैंड को परेशान कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी कि बेसिकली उन्हें मेंटली डिस्टर्ब किया जा रहा था ताकि लड़ाई झगड़े बढ़े, कुछ बढ़े, ताकि वो कुछ काम अच्छे से ना कर सके। उनके यहाँ तो पूरी की पूरी लैंड ENERGY की प्रॉब्लम थी। रात हो गया था बोल के मैं कुछ ट्रीट नहीं किया, मैंने उस दिन मेजर किया, सुबह दूसरे दिन मैंने उन्हें बताया कि ये ये करना है, मेरे एंड से मैंने यंत्र वगैरह जो अभिमंत्रित करके मैं भेजता हूँ वो सारी चीज़ें भेजा। एंड अभी उन लोग का मतलब लैंड ENERGY पूरी ट्रीट हो चुकी है, नए धंधे का उन लोग का न्यूमरोलॉजी का प्रोसेस चल रहा है, वो चलेगा, ठीक हो जाएगा। दूसरे दिन मैं जब अपने घर लौटा हूँ ना, आप मानोगे नहीं मेरा बदन टूट रहा है, पूरा का पूरा बदन टूट रहा है। तो मैंने फायर बात ली, मेरी मम्मी जी जिसे हमारे सबकी मम्मी पापा दादा दादी ये करते हैं कि नज़र उतारना जिसे कहते हैं।
जी, जी।
अब आप सनातन की ब्यूटी इतनी प्यारी है, वही देखिए आप कि मैं इतना परेशान था डेढ़ दिन से, मैं घर पहुंचा हूँ, पता नहीं मेरी मम्मी को कुछ मंत्र आता भी होगा कि नहीं, बट उनकी इंटेंट इतनी प्यारी रहती है ना यार। मेरी मम्मी का आदत, मैं जब भी जाऊंगा तो वो पानी छिड़कती है मेरे ऊपर, पहले मेरे सामानों पे, लगेज पे पानी छिड़कती है। आई डोंट नो वो क्या करती है, मुझे आज तक समझ नहीं आया। देन एक कपूर जलाकर मेरे पूरे बॉडी के आ, तो ऊपर से उतारा करती है। मम्मी ने वो चीज़ किया, पाँच से सात मिनट में मैं पूरा फ्री फील होने लग गया मुझे।
हम्म।
ब्यूटीफुल।